हेलो दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है my YouTube channel Harmit educational videos पे। आशा करता हूं दोस्तों आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं कुछ बुलंदियों से। आंखों में अरमान लिया, आंखों में अरमान लिया, मंजिल को अपना मान लिया, मुश्किल क्या आसान का ठान लिया तो ठान लिया। चलिए दोस्तों क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर आज मेरा चार है। क्वेश्चन एक दो तीन मैंने पढ़ा दिया था। ये दोस्तों यदि आपने नहीं देखा हो तो जा करके देख लीजिए, प्लेलिस्ट में वीडियो पड़ी हुई है। चलिए दोस्तों क्वेश्चन पे आते हैं। देखिए क्वेश्चन क्या कहता है, यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका का प्रयोग करके दर्शाइए कि किसी धनात्मक पूर्णांक का एक वर्ग किसी पूर्णांक यम के लिए थ्री एम या थ्री एम प्लस वन के रूप का होता है। संकेत यह मान लीजिए कि यक्स कोई धनात्मक पूर्णांक है, तब यह three cube, three cube plus one या थ्री क्यूब प्लस टू के रूप में लिखा जा सकता है। इसमें से प्रत्येक का वर्ग कीजिए और दर्शाइए कि इन वर्गों को थ्री एम या थ्री प्लस वन के रूप में लिखा जा सकता है। चलिए दोस्तों सॉल्व करते हैं। माना माना धनात्मक पूर्णांक संख्या बराबर, माना धनात्मक पूर्णांक संख्या बराबर ए। अब दोस्तों इसको किससे निकालेंगे हम, यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से। ठीक दोस्तों, यूक्लिड विभाजन प्रमेयिका से। दोस्तों इसका सूत्र क्या होता है, ए बराबर बी क्यूब प्लस आर। ठीक दोस्तों, अब देखिए जब हमको निकालना है तो आर का मान चाहिए ही, तो हम कैसे पता करेंगे आर का मान क्या क्या हो सकता है। तो चलिए दोस्तों देखते हैं आर का मान क्या क्या मेरा हो जाएगा, zero less than R less than B. अब देखिए मेरा बी का मान दिया हुआ है, देखिए यहाँ पे देखिए मेरा बी का मान दिया हुआ है। यहाँ पे मेरा सीधा क्या क्या करना है, three M plus one three M. ठीक दोस्तों, देखिए मेरा यहाँ पे देखिए बी का मान दिया हुआ है। देखिए सूत्र क्या होता है इसका, ए बराबर बी क्यूब प्लस आर। ठीक दोस्तों, देखिए मेरा देखिए यहाँ पे बी का मान दिया हुआ है। ठीक, तो जो मेरा बी का मान होगा वो आर छोटा होगा। ठीक, देखिए जैसे आपको बता दे रहे हैं, बी का मान यहाँ पे देखिए मेरा दिया हुआ है तीन। ठीक, देखिए यहाँ भी तीन है, यहाँ भी तीन है। ठीक दोस्तों, तो मेरा बी का मान दिया हुआ है, तो बी भागे ए क्यू आर का मान क्या क्या आएगा मेरा, जीरो भी आ सकता है, एक भी आ सकता है, दो भी आ सकता है। ये दोस्तों ये जो क्वेश्चन मेरा है ये क्वेश्चन सेम दूसरे जैसा है दोस्तों।
उसमें क्या कहा था, उसमें बस क्या था सिद्ध करने के लिए, और इसमें क्वेश्चन कह रहा है कि सिद्ध करके आप वर्ग निकालिए, पूर्णांक का वर्ग करिए। ठीक दोस्तों, तो चलिए सेम वही क्वेश्चन बस इसमें वर्ग करना है। तो मेरा आर का मान क्या क्या हो गया, जीरो भी हो सकता है, एक भी हो सकता है, दो भी हो सकता है और तीन नहीं हो सकता, इसलिए तीन से हर छोटा होता है। ठीक, चलिए दोस्तों अब देखते हैं चरण फर्स्ट में आते हैं। चरण फर्स्ट क्या होता है, ए बराबर बी क्यूब प्लस आर। ठीक, अब आर बराबर जीरो रखने पर तो क्या हो जाएगा दोस्तों, ए बराबर, अब देखिए मेरा बी का मान देखिए दिया है यहाँ पे तीन दिया है बी का मान। ठीक, देखिए दोस्तों यहाँ पे मेरा बी का मान तीन दिया है, तो थ्री क्यूब प्लस आर बराबर जीरो रखने पे, ठीक, तो जीरो। अब क्या हो जाएगा, ए बराबर थ्री क्यूब। अब देखिए दोस्तों क्या क्या है कि वर्ग करने, पूर्णांकों का वर्ग करिए, तो हमें दोनों पक्षों का वर्ग करना है। क्या, दोनों पक्षों का वर्ग करने पर देखिए दोस्तों क्या हो जाएगा, ए स्क्वायर बराबर थ्री क्यूब स्क्वायर। ठीक, तो यहाँ पर मेरा क्या हो जाएगा, ए स्क्वायर बराबर नौ क्यूब स्क्वायर। अब देखिए नौ क्यूब को हम और क्या लिख सकते हैं, तीन गुणित तीन क्यूब स्क्वायर लिख सकते हैं। तो दोस्तों माना माना थ्री क्यूब स्क्वायर बराबर एम, तो क्या हो जाएगा मेरा दोस्तों, देखिए हम यहाँ पे तीन कॉमन लिए हैं। ठीक, माना तीन कॉमन ले लेंगे, यहाँ पे क्या क्या हो जाए दोस्तों, तीन कॉमन ले लिए दोस्तों, तो थ्री क्यूब इतना हो गया। ठीक, अब ए बराबर मेरा कितना हो जाएगा, थ्री एम। चलिए दोस्तों पहला चरण पूरा हो गया, सेकेंड चरण पे चलते हैं दोस्तों। सेकेंड वाला क्या कहता है, आर बराबर, अब देखिए आर बराबर दो रखने, आर बराबर एक रखने पे, चरण सेकेंड आर बराबर एक रखने पे, ठीक, तो मेरा क्या हो जाएगा यहाँ पे ए बराबर, देखिए मेरा बी का मान तीन दिया है, तो तीन क्यूब प्लस वन। अब देखिए दोनों पक्षों का वर्ग करने पे, दोनों पक्षों का वर्ग करने पर। ठीक दोस्तों, अब देखिए हो जाएगा ए स्क्वायर बराबर थ्री क्यूब प्लस वन का स्क्वायर। ठीक, ए देखिए मेरा क्या है, ए है, ए मेरा क्या है, बी है। तो दोस्तों आप जानते होंगे ए प्लस बी का होल स्क्वायर सूत्र क्या होता है, A square plus two A B plus B square, या फिर हम इसको और भी बोल सकते हैं A square plus B square plus two B, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक दोस्तों, चलिए इसको सूत्र पर लिखते हैं। अब ए स्क्वायर बराबर मेरा तीन क्यूब बराबर क्या हो जाएगा, नौ cube square plus two A B, two A का मान कितना मेरा है, थ्री क्यूब इंटू बी का मान कितना है, एक, प्लस बी स्क्वायर प्लस एक का स्क्वायर। ठीक दोस्तों, चलिए सॉल्व करते हैं। ए स्क्वायर बराबर नाइन क्यूब प्लस दो तिहाई छः क्यूब, छः एक कम छः, तो मेरा छः क्यूब प्लस वन, वन का स्क्वायर वन। ठीक, चलिए दोस्तों ए स्क्वायर बराबर इसमें से हम तीन कॉमन ले लेंगे, मेरा कितना बचेगा, three cube square plus two cube square plus one. माना माना three cube square plus two cube बराबर एम। तो दोस्तों क्या हो जाएगा, ए स्क्वायर बराबर, ए स्क्वायर बराबर यहाँ पे हम तीन कॉमन लिए थे, अब इसको पूरा एम मान लिए तो मेरा कितना हो जाएगा थ्री एम प्लस जो ये एक बचा है एक। चलिए दोस्तों आपका दो चरण पूरा हो गया। चलिए दोस्तों तीसरे चरण पर चलते हैं, चरण सेकेंड। अब देखिए दोस्तों आर बराबर हम क्या मान रखेंगे। अब देखिए मेरा आर का मान क्या क्या आया था यहाँ पे, आर का मान क्या क्या मेरा आया था, जीरो आया था, एक आया था, दो आया था। अब जीरो का मान भी मान रख दिए, एक का भी मान रख दिए, अब दो का मान रखना है। चलिए दो का मान रखते हैं दोस्तों। तो क्या होता है, ए बराबर बी क्यूब प्लस आर, तो ए बराबर बी का मान मेरा दिया था तीन क्यूब प्लस आर बराबर दो रखने पे। ठीक, अब दोनों पक्षों का इसको अभी वर्ग करेंगे, दोनों पक्षों का वर्ग करने पे वर्ग करने पे। चलिए दोस्तों उसको वर्ग करते हैं। ए स्क्वायर बराबर थ्री क्यूब प्लस टू का वर्ग करने पे, ठीक। ओके दोस्तों, चलिए इसको हम क्या मान लेंगे, ए, ए मेरा क्या है, बी है। दोस्तों जानते होंगे सूत्र भी आप। चलिए क्या होता है, A square plus two A B plus B square. चलिए दोस्तों इस सूत्र पे रखते हैं। ए स्क्वायर बराबर ए का मान कितना मेरा है, थ्री क्यूब, तो थ्री क्यूब का स्क्वायर कितना हो जाएगा, नौ cube square plus two A B plus B square. ठीक दोस्तों, चलिए इसको सॉल्व करते हैं। ए स्क्वायर बराबर नौ क्यूब प्लस दो तिहाई छः क्यूब, छः दूना बारह क्यूब प्लस दो दूनो चार। चलिए दोस्तों आगे चलते हैं। ए स्क्वायर बराबर, देखिए दोस्तों इसमें से हम तीन कॉमन ले लेंगे तो मेरा कितना बचेगा, तीन क्यूब स्क्वायर प्लस चार क्यूब। देखिए दोस्तों इसको हम चार को तीन प्लस वन लिख सकते हैं ना, तीन एक चार तोड़ करके, तो यहाँ पे मेरा क्या हो जाएगा, तीन प्लस वन बाहर हो जाएगा। ठीक, अब माना three cube square plus four cube plus तीन बराबर एम, तो दोस्तों क्या हो जाएगा मेरा, ए स्क्वायर बराबर तीन कॉमन लिए थे, यहाँ तीन बचा हुआ है, तीन पूरा को एम माने हैं, थ्री एम मेरा वन यहाँ पे है, थ्री एम प्लस वन। तो दोस्तों ये क्वेश्चन सॉल्व हो चुका है। दोस्तों आशा करता हूँ दोस्तों आपको पूरा समझ में आया होगा तीनों चरणों। चलिए दोस्तों यदि आपको वीडियो अच्छी लगे तो एक प्यारा सा कमेंट करिएगा, एक लाइक करिएगा और प्लीज़ मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, आप मेरे चैनल से जुड़ जाइए। चलिए दोस्तों जय हिंद।